उसके सामने भी मजबूरी है रवीज के बहार निकलता सुबह उठता पेपर में अब रवीज कुमार का बता है रवीज कुमार ने क्या किया कि निगाह देखिए क्या है असल में एक सुबह सुबह उन्हों जब देखा कि पेपर में बिग्यापन है किसका है बहुबली इलाइची का तमाम चीजों के उसके बिग्यापन है एक बिग्यापन जालिम लोशन का भी था उनकी निगाह पड़ी उनको लोगों बताया वो दिन भर यही डूडते है जाकी रही भावना जैसी ताने मूलत तैसी देखी मगर अभी यूटूबर से भी नीचे जाएंगे आप देखिएगा मोदी जी ने सुलब सोचाले बनवाएं सोचाले जगए जगए पागल खाने भी अभी से बनवाते हैं कई लोग पागल हो जाएंगे इन लोगों को जा करके जालिम लोसन और बर्नाल गिप्ट कर देनी चाहिए नमस्कार स्वागत है आपका आप देख रहे हैं स्टीवी नियूस और मेरानी गुपता आपके साथ है इस वक्त राम मंदर को ले करके तमाम लोग जो हैं वो बौखलाए हुए हैं क्योंकि यह वही लोग हैं जो कि बार अब तो लोग जो है वो अख़बार में आड आ रहा है राम मंदिर के प्रान प्रतस्था को ले करके शुपकामनाय दी जा रही है उस एड पर भी बौखलाहट जाहिर कर रहे हैं बता दे कि जाने माने यूट्यूबर पत्रकार है रवीश कुमार उन्होंने सीधे तोर पर अख़बारों में जो एड दिया गया है उसको ले करके सवाल उठा दिया है कि ये कैसे कैसे विज्यापन आ रहे हैं जो की राम मंदिर प्रान प्रतस्था को ले करके शुपकामनाय दे रहे हैं इसमें पान वसाला का एड है बिस्किट का एड है जालिम लोशन का एड है और ये कहा करते थे कि ये सिर्फ एक पार्टी का एजंडा है जो कि लोगों से वोट मांगती है लेकिन मंदर कब बनेगा ये नहीं बताएंगे लेकिन आज जब मंदर बन गया है वहाँ पर प्रान प्रतेस्था होने वाली है तो आप देख रहे होंगे कि एक एक चीज को लेक तरकी इनके द्वारा नुक्स निकाला जा रहा है अब अख़बार में जो एड आ रहे हैं उस पर सवाल उठाया गया है क्या कहेंगे इस पर देखे ऐसा है कि अधिकतर पत्रकारों में कहा जाता है विका हुआ पत्रकार तता देश की सब्वता के खिलाब बोलने वाला पत् वोफोर्ज जैसे कांडों में ऐसे लोगों की धलाली करने वाले जो पत्रकार हैं उनसे पच्छी हैं यह पत्रकार लोग कहते हैं तो आजकल यह बहुत चर्चा चल लहीं कि पत्तकारों में एक नई कर्मिटीव हो गई है जो समझ लीजे कि बहुत पिद्धी मीडिया तो अब यह आपने जो क्वेश्चन किया है यूटूबर मन उसका रवीश कुमार का तो रवीश कुमार जो यूटूबर है तो आपको बत हमदर्दी जलकती है एक जालिम की दूसरे जालिम की और जब भी कोई हुकूमत होती तो जालिमों में आपस में बड़ी वो होती है आपस में बहुत जवजस्त दोस्ती होती है अब क्या है कि जालिम लोसन पे निगाह किसी की नहीं पड़ी लवीश कुमार की पड़ गई ज जिसको जलन होती है उसको खुजली होती है और जिसको जलन होती उसको खुजली होती और जलन के लिए जालिम की जरूरत है और लोशन की जरूरत है यह लोग लोशन है लोशन आज कल आपको बताना है कि लोशन को लोग सूंग रहे हैं कई लोग नसेवाज उसका जो जिससे ट लोगों का ये है आपको बता रहा है कि इन लोगों जिनको जलन हो रही है खुजली होती तो वह देखिए वह बहुत टॉप पे पहुंच गया अर्बरुपिया कमा लिया बिहार में कुल लोगों के खुजली होती है तो लालू जी उस समय रिक्से से गयते जेल उस समय बहुत लालू जी को तो जिसको भी खुजली होती है वह तिहार बगेरा जाते हैं अब रवीज कुमार का बताने रवीज कुमार ने क्या कि निगाह देखिए क्या है असल में एक सुबह सुबह उन्हों जब देखा कि पेपर में बिग्यापन है किसका है बहुबली इलाइची का त ने मूरत तैसी देखी तो है क्या कि इनकी जो भावना है इन्होंने क्या किया जालिम लोसन उनका देख लिया और क्या लिख रहे हैं कि पटना के दैनिक हिंदुस्तान में राम अयुद्दा को लेके अनगंतिन खबरों के अलावा बिग्यापन भी छपे हैं रवीज कुमा पटना के दैनिक दैनिक हिंदुस्तान में वो बता रहे हैं कि इस तरह के विग्यापन छपे हुए हैं देखे कितनी गलग बात है इन्होंने बाकाइदे अपने उस पे किया और दिखाया कि मतलब जालिम लोसन और भी कई विग्यापन यह जब बोलते थे तो उसके नीचे विग्यापन चलते थे इतने भद्दे चलते थे कि पूछे ना दूसरी आपको बता दें कि प्रसों का खर्चा जो है विग्यापन पे चलता यह महलाजी जब थे तो इनका भाई कौन भाई इनका सगा भाई जो इनके साथ रहता है आज भी रहता है बिहार में राजनीत करत कांग्रेश का नेता है वह विग्यापन का काम करता था उसके असिस्टेंट काम करते थे अपरेटी से करता था इनका जो सगा भाई ब्रजेश पांडे और जिसको अभी इन्हों सक्कारता की सत्ता में चलती है कोई बिग्यापन पैसे नहीं देता इतना लिखने के बाद एक पर दो रुपाय का बिक्ता है लोग पैसे नहीं देते हैं कैसे चलता है लोग टीवी में देखते है कोई पैसा नहीं मिलता गांधी को पैसा बिल्ला जी ने दिया कांग्रेस को बिल्ला जी दिया आज कांग्रेस अगर इखड़ी है अब उनके लिए तुम ऐसा कह रहे हो सरमानी चाहिए सरमानी चाहिए उसी कांग्रेश से बिल्ला जी सांसद हुए है उसी कांग्रेश बिल्ला जी की बज़े से कांग्रेश टूट गई ते चंसेकल जैसे लोग निकल गए और तुम बिल्ला जी के पेपर को इस तरह स्केर इसका मतलब ये आपकी ये जलन हो रही है जलन हो रही है जालिम को जालिम ही और कोई नहीं आप समली मैं आपको बता रहा हूं किसी बलात में अगर इसमेक पीने वाले या सराप पीने वाले जाते हैं तो बलात में बस से पहले कुन्ने पर उतर जाते हैं वो सराप की दुकान चिलम की दुकान ढूल लेते हैं एक चिलिम बाला दूसर उसको जालिम की दूसरी मैं मोदी जी से भी अपील करूंगा खास तोर से नितीश कुमार जी से नितीश कुमार जी वहां गए थे केजरिवाल जी किया उनका जब उन्हों देखा कि इतना खुब्सूरत एर कंडिशन कामोर बाथरूम बगएरा बना तो उनके दिमाग खराब ह इनको एक काम करना चाहिए कि मोदी जी ने सुलब सोचाले बनवाएं सोचाले जगह जगह पागल खाने भी अभी से बनवा दें कई लोग पागल हो जाएंगे दूसरी बात है कि राची में रवीज कुमार को सारी सुब्दाएं फ्री होना चाहिए राची में पहले से सुबह उठता पेपर में हर जगह राम मंदी दिमाग तो टेंशन होई जाएगा राम की वज़े से उसे पैसा थोन मिलेगा पैसा जो मिलेगा वो जाज सोड़ोस बगैरा से राजु राहुल गांधी के उसमें यह सक्स वो सक्स है कि बिहार में राहुल गांधी गए ते सु देखा कि नहीं बनवार है राहुल गांधी तो इन्हों ने नितीश कुमार से कह दिया नितीश कुमार ने लालू को इसे इसारा किया कॉंस्प्रेसी हो गई मतलब जो डारी वाले है और लालू जी को भी इतनी तो वह विचारा बोले वह साधी मैं इसके मम्मी से भी कहते हो गई सिर्फ इस कारण कि इनके भाई को मनती नहीं बनवार है राहुल ने कोशिस की यह वह सक्स जो विका हुआ है आप ख़बर दीजिए मोदी के खिलाब दीजिए बेलकम बहुत अच्छा सरकार कहीं खराब कर लें मगर करनाटक के सरकार भी खराब कर लें महां के खिला करनाटक की खबर नहीं दे रहें करनाटक में यह हो गया कि जो भी नहीं आएगा उसको पर जुर्माना होगा उस दिन 22 सारीक को मतलब एक तरब लोग छुट्टी बरार मैं आपको बता रहा हूं नहीं कहना चाहिए यह रवीश कुमार का सिर्फ एक है निगेटिव हो गई ह बुद्धी वो हो गई और इनको जितनी जल्दी हो चुक है दूसरी बात है अगर यह दिल्ली भी जाएं तो इनके लिए आगला बड़ेली उधर नाची कई जगए इनके लिए विवस्ता होनी चाहिए और अच्छा मतलब इनका मान सम्मान होना चाहिए और यह यूटूब इनका आँए आप क्या पोजिश्टि वोती आगै कुछ भी हम कहेंगे अगले के अंदर है पत्रकालता गुर्ण दोजा ठारा हम कहते हैं मोदी जी राम बंदिर कब बनेगा कब बना रहे हो यह कहते हैं और मोदी ने साइद इन्ही के कहने पर बना दिया अब इनको जाना चाहिए पैड चूने चाहिए कि हमारी बात तुमने मा अब इन्हें कहना चाहिए कि मोदी ने हमारे कहिने पर किया यह रवीस कुमार कहें तो गनीमत है जालिम लोसन को तुम ले करके क्या कर लोगे खुजली अगर किसी के बहुत पुरानी हो तो एक जालिम लोसन ने कई जालिम लोसन लग जाएंगे कई जालिम लोसन लगेंगे और डबा पूरा लेके जाना बर्नौल भी लेके जाना मगा जलन छोड़ दो नहीं तो आपको बताना है जालिम लोसन जालिम जालिम को ही और जब पत्रकारता में जालिम गिरी नहीं होनी चाहिए नहीं तो आपको बताना है जालिम पत्रकार से बेहता रहा है पिलाल इस पूरे मामले को लेकर के अजय पत्रकार जी ने अपनी राह रखी और कहीं न कहीं अगर हम इनकी बात माने तो इनका कहना यही है कि आप एक पत्रकार हैं और पत्रकार होने के नाते आप प्रधान मंतरी मोदी का विरोत कर सकते हैं उनके द्वारा जो नीतिया अपनाई जाती हैं उनको लेकर के सवाल कर सकते हैं लेकिन आप तो सीधे तोर पर आज राममंदर का ही विरोत करने लगे हैं देश का ही विरोत करने लगे हैं पिलार इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कॉमेंट सेक्शन में जर नवादट.